मुंबई में NCP अजीत गूट के नेता बाबा सिद्धिकी की शनिवारात गोली मारकर हत्या करती गई हत्या के आठाइस घंटे बाद लॉरेंस विश्णोई गेंग ने सोशल मेडिया पोस्ट कर हत्या के जिम्मेदारी लिखा कि सल्मान खान और दाउद की मदद करने वालों को छोड़ेंगे नहीं इस पोस्ट में लॉरेंस विश्णोई ग्रूप और अन्मोल विश्णोई को हैस्टेक किया गया है पुलिस इस पोस्ट की जाच कर रही है लॉरेंस अभी गुजरात की साबर मती जेल में बंद है उसने 14 अप्रेल को सल्मान के घर के बाहर फायरिंग कराई थी जेल में लॉरेंस से पूछताच कराई जाएगी सल्मान कान के सेकेरिटी भी बढ़ा दी गई है हर्याना और यूपी के शूटर्स ने हत्या की है तीन शूटर्स में से दो को पुलिस ने अरेस्ट कर लिया है एक फरार है एक शूटर हर्याना और दो शूटर उतर प्रदेश के बहराईच के रहने वाले हैं ये 40 दिन से मुंबई में ही ठहरे थे और सिदिकी के घर और बेटे के ऑफिस की रेकी कर रहे थे सिदिकी को वाई सेकेरिटी मिले थी लेकिन घटना के वक्त उनके साथ कोई कॉंस्टेबल नहीं था स्ट्रीट लाइट्स और सीसी टीवी भी बंद थे बांदरा के खेर नगर में शनिवार रात करीब साड़े नौ बजे विधायक बेटे जीशान के ऑफिस के बाहर तीन बदमाशों ने फाइरिंग की थी